हमारा इस कलिकाल में आने का कारण क्या है हम किसलिए आये हैं और हमें क्या करना चाहिए और हम क्या कर रहे हैं विकल युग के वल नाम यधारा शुमर सुमर मर उतर ही पारा बड़े भाग मानुस्तन पावा सुर्दूर लब सद्ग्रंथ निगावा नहीं तो लिख देते कि बड़े भाग गधातन पावा ऐसा भी तो लिख सकते थे इसलिए नहीं लिखा कि केवल मनुस्त से ही अपने स्वासों के द्वारा जिब्या के द्वारा प्रफू का नाम ले सकता है इसमना ने मर सकता है तो कहना है कि एक पल जो नहीं जिये इनसान की तरह एक पल जो नहीं जिये इनसान की तरह है वे पुझ रहे हैं आजकल भगवान की तरह हैं और महरबानी मीडिया की रुपियों की बदवत अरे दुनिया में वो छा गये हैं तूफान की तरह हैं तो कहना है कि फूलों की तरह हैं खिलते हैं मिलते नहीं है संतु अगर हमें वास्ते में अगर हमें जानना है कि जब हम मा के गर्भा में नो महीने तक उल्टे लटके थे हमने क्या खाया क्या पिया क्या किया तब तक हम जब हम जीवित रहे और यहां आकर हम क्या कर रहे हैं हमें क्या करना चाहिए तो देखिए उस समय हम जो भजन भूल गया थे वही भजन हमेरे संत महात्मागन अनेक अनुभवी हमें समझाने का प्रयास करते हैं यह पुराणों में भी लिखा है तो हम हरी का भजन करेंगे तो हमारा उद्धार होगा हमी नहीं इस जिंदगी को उस मालिक से मांगा तब हमें यह जिंदगी मिले अगर हम भजन नहीं करेंगे तो फिर दुबारा नहीं मिलने वाली यह जिंदगी पता नहीं कीडे मत्षर क्या बन जाएंगे कोई भरोसा नहीं है तार ना ना तार ना वाह वह अरी बस वूसी के हाथ है कि राम की भक्ती में लगना किसमतों की बात है देखिए अगर हमारी का भजन करेंगे अगर उस प्रभु की इक्षा नहीं होगी तो हम भजन भी नहीं कर सकते है तुब क्या कहना है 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 रिमांगा तुने तो हमांगा तुने तो मिली जिंदे गानी भूला तुने तो फिर ना प्लाए कभी मांगा तुने तो मिली जिंदे गानी भूला तुने तो फिर ना प्लाए कभी मांगा तुझे दो मिले जित दाने पुला तुझे दो फिर ना पाए कभे ये जनम तो फिर ना पाए काहे तो इतना इतराए मांगा तुझे दो मिली जिन्द जाने पुला तुझे दो फिर ना पाए कभे मांगा तुझे दो मिली जिन्द जाने पुला तुझे दो फिर ना आए कभे मांगा तुझे दो मिली जिन्द जाने पुला तुझे दो फिर ना पाए कभे कहना है अरे तार ना ना क्या राते सती दुभाई अरे तार ना ना तार ना पस्भुसी के हाथ है राम की भथिती में नगना किसमतों की अर्थ अरे तार ना तार ना तार ना पस्भुसी के ہाथ है राव के बकषे में रमना विसमतों के शुचात है तारना तारना बद उसी के हाथ है राव के वज़े में रमना विसमतों के बात का है कहना है ये जनम तू फिर ना पाए काहे कोई इतना इतुराए माना तुने को मिली जिंद जानी बुला तुने को फिर ना पाये कभी मांगा तुमे को अंपीले देना तरि दूने तो ब्रुद्न माएक कभी है मांगा तुमे को मिले देना तरिज मानी है तुम्हे तूने को फेला ताएक कभी है ये दो स्वेbon रुपे की नासी आई है परमादरनी हमारे बील जी काजदे सिक्षक महदय टेमरा मालवाले आपकी जानिब से दो से एक रुपे की रासी आई है और हमारे डांसरों के लिए अलग 21-21 रुपे की रासी आई है और ये एक काउन रुपे की रासी हमारे परमादर्ने स्री योगेंद्र जी हुई के आदर्स ग्राम बाचा वाले आपकी जानिब से इनायत हम आप सभी का अभार व्यक्त करते हैं मतरानी आप सभी की मिनों कामना पूरी करें आई ये स्री रामचरी त्रमाना से मनफसंद रचना आप सुनेंगे